नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज के इस video में हम लोग जब बात करने वाले हैं कि जब बेबी जो होते हैं, छोटे बेबीज़ या बड़े बेबीज़, मतलब छोटे ही नॉर्मली छोटे बेबीज़ जब रोते हैं, रात में जो रोते हैं तो उसका कारण क्या होता है और उसको आप एक ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको आप करके आप बच्चों को चुप करा सकते हैं रात में, जिसका आपको विशेष ध्यान देना होता है। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपका बच्चा रात में रो रहा है, जैसे आपका बेबी है वो रात में रो रहा है, बहुत ज़्यादा रो रहा है, तो आपको सिंपली एक चीज़ का ध्यान देना है कि आप आपका बेबी सोता कब है, जागता कब है, उसका टाइम टेबल क्या है, ये आपको ध्यान देना है। टाइम टेबल कैसे ध्यान देना है तो चलिए बताते हैं हम आपको। देखिए, जैसे मान लीजिए आपका बेबी मान लीजिए इवनिंग में सो रहा है फाइव से एट ओ क्लॉक के बीच में, मतलब पाँच बजे से आठ बजे के बीच में आपका बच्चा सो रहा है, तो फिर वो रात में कैसे सोएगा? वो रात में नहीं सोएगा जल्दी, वो बच्चा रात में रोएगा। अगर बच्चा रात में रो रहा है तो इसका मतलब ये है कि उसकी जो नींद है वो वो पूरी हो चुकी है दिन में ही, मतलब मतलब उसका बेबी ने जो अपनी नींद है वो अपनी दिन में ही पूरी कर ली है, तो वो रात में नहीं सोएगा, ठीक है ना। तो आपका इसको ध्यान देना है। जैसे मान लीजिए, समझ लीजिए जैसे मेरा खुद का जो बेबी था, दो बेबी हैं जैसे मेरे, तो मेरी खुद का बेबी जो था वो रात में क्या करता था, तीन तीन बजे तक बहुत सोता था। मतलब बहुत कैसे, मतलब वो मेरा बेबी दिन में तो पूरा सो लेता था, अपना टाइम पूरा कर लेता था। जैसे मान लीजिए शाम को सो लिया उसने, सात बजे सो गया, कभी आठ बजे तक, मतलब सात बजे भी अगर वो सोता था पंद्रह मिनट के लिए तो भी समझ लीजिए वो रात को दस, ग्यारह, बारह, कभी कभी तीन बजा देता था। ये समझ तीन तीन बजे तक मेरे बच्चे ने मुझे परेशान करना होता था। तो मैंने क्या किया, मैंने सिंपली अपने अकॉर्डिंग उसका टाइम टेबल सेट किया। मतलब आपको भी क्या करना है, आपको अपने अकॉर्डिंग, अपने अपने टाइम टेबल के अकॉर्डिंग बेबी का टाइम टेबल सेट करना है। जैसे मान लीजिए आपका बेबी मॉर्निंग में सात बजे उठा, तो आपको क्या करना है कि आपको ये ध्यान देना है कि आपको अपने बच्चे को मतलब खिला पिला के, नहला धुला के किसी भी हाल में बारह बजे से पहले पहले एक नैप उसको दे देनी है मॉर्निंग में। उसके बाद बच्चा आपका दिन में थोड़ी देर खेलेगा, उसके बाद आपको पाँच बजे से पहले पहले एक नैप दे देनी है, ठीक है ना। इस बात का ध्यान रखना है कि आपका बच्चा पाँच बजे के पहले पहले ही सोए, पाँच से आठ बजे जो पाँच से आठ बजे का जो टाइम है उस बीच में बिल्कुल ना सोए। उसके बाद बच्चा जो है रात में आठ बजे के बाद नौ बजे या दस बजे सो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। जिससे क्या होगा कि आप अपने बच्चे का एक टाइम टेबल सेट करेंगे तो जिससे क्या होगा कि आपको भी मतलब अपने लिए खुद के लिए टाइम निकाल मिल जाएगा और आप जो अपने और भी एक्स्ट्रा काम होते हैं वो आप कर पाएंगे। आप सुबह मॉर्निंग में इजीली उठ पाएंगे, क्योंकि अगर आप रात में ही नहीं सोएंगी तो आप मॉर्निंग में कैसे उठेंगी, कैसे अपना काम पूरा कर पाएंगे। क्योंकि देखिए लेडीज़ लोगों की और नॉर्मली से आप जानते हैं, सच बात यह है कि नॉर्मली लाइफ जो होती है वो बहुत ज़्यादा हेक्टिक होती है, बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल होता है। उसमें भी अगर आप रात रात भर जगेंगी तो आप दिन में काम कैसे करेंगी, सिंपली सी बात यही है, ठीक है ना। और अपने खुद के लिए भी टाइम कैसे निकालेंगे, आप थकी थकी रहेंगी। तो आप इस बात का ध्यान दीजिए कि आप बच्चों का जो है टाइम टेबल सेट कीजिए। और एक बात और आपको क्या ध्यान देनी है कि जब भी आप बच्चों को रात में, आपका बच्चा मान लीजिए आठ बजे सो गया, मतलब एक बात लेके चलते हैं नौ बजे सो गया, तो अगर आपका बच्चा एक घंटे बाद दोबारा उठा रोने के लिए तो आपको उसको उठने नहीं देना है। मतलब आपको उठने कैसे नहीं देना है, दिन में तो आपको उसी तरह सुलाना है जैसे हमने आपको बताया, और रात में आपको उठने नहीं देना। मतलब जैसे ही आपका बच्चा थोड़ा सा रोया, थोड़ा बहुत उसने रोना स्टार्ट किया, तो आपको तुरंत अपने कमरे की लाइट ऑफ करनी है और सिंपली उसके पास जाके लेट जाना है। उसको आप ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं तो उसको ब्रेस्ट फीडिंग कराइए, उसको आप ऊपर का कुछ दूध वगैरह पिलाती हैं तो आप उसको ऊपर का कुछ दूध वगैरह पिला दीजिए। मतलब जैसे ही आपका बच्चा रोना स्टार्ट किया, वो उठ के ना बैठ पाए, आप उसके पास जाके लेट जाइए, लाइट ऑफ कर दीजिए, उसको पाँच मिनट बिल्कुल शांति से अपने साथ चिपका के रखिए, उसको ब्रेस्ट फीडिंग वगैरह कराइए, आपका बच्चा दस मिनट के अंदर वापस हुई वापस सो जाएगा। मतलब आपको बच्चे को जैसे ही थोड़ा बहुत भी उसको उठने नहीं देना है पूरी तरीके से, थोड़ा बहुत भी कुनमुनाता है या थोड़ा बहुत भी कुछ करता है तो आपको उसको तुरंत फीडिंग करा देनी है, तुरंत उसको ऑफर कर देना है, या जिस तरीके से भी आप सुलाती हैं लाइट ऑफ करके सुला देना है। लेकिन एक बात का ध्यान देना है कि आपको शोर वगैरह उस कमरे में नहीं होना चाहिए ज़्यादा, तो आपका बच्चा इजीली वहीं का वहीं वापस हो जाएगा। आप यकीन मानिए, मैंने ये खुद अपने ऊपर अप्लाई करके देखा है। मेरा बेबी इतना रोता था, इतना रोता था कि मैं अपने बच्चों को समझ लीजिए रात में जैसी मतलब जब मैं उसको रात में सुलाती थी तो मान लीजिए मेरा बेबी नौ बजे सोया है और मैंने उसको फिर दस बजे वो दोबारा उठ गया, तो मैं चुपचाप जाती थी, किसी को उस कमरे में एंट्री नहीं देना है, अपने जाना है। पाँच मिनट के लिए उसको ब्रेस्ट फीडिंग कराई और बेबी फिर वहीं सो गया। रात में वो बेबी जितनी बार उठा उसको तुरंत के तुरंत ब्रेस्ट फीडिंग कराई। बच्चा दो ही कारण से रोता है, या तो वो भूखा होता है तो वो रोता है तो आप उसको ब्रेस्ट फीडिंग करा दीजिए, या वो अनकंफर्टेबल फील कर रहा होता है, उसको उसकी नैपी वगैरह गीली होती है इस वजह से। बस आप ये दो चीज़ का नाइट में ध्यान दीजिए, आपका बच्चा रात भर सोएगा, बिल्कुल आराम से सोएगा। और ठीक है ना, तो इस बात का आपको ध्यान देना है। वो बात एक अलग हो जाती है जब बच्चे को कोई फिजिकली या कुछ अंदरूनी कुछ प्रॉब्लम है, उसको कुछ फीवर है या कुछ है, तो वो एक नॉर्मली सी अलग बात है। बच्चा अनकंफर्टेबल फील कर रहा है तो बच्चा रो रहा है रात में, वो एक अलग मैटर हो जाता है। लेकिन रोज़ रोज़ आपका बच्चा रो रहा है तो ये एक आप पे ही डिपेंड करता है। आप एक माँ हैं, सब कुछ कर सकती हैं, आप जैसा चाहेंगी वैसा ही आपका बच्चा करेगा, लेकिन आप को थोड़ा टाइम देना है। ये नहीं कि आज आपने प्रोसेस किया तो आज ही आपका बच्चा, आप उसको हैबिचुअल लाइए, आप इसको वन वीक अप्लाई कीजिए, आप यकीन मानिए आपका बच्चा रात भर सोएगा आराम से, आपका बच्चा बिल्कुल नहीं रोएगा, क्योंकि मैंने खुद अप्लाई किया ये और ये एकदम हंड्रेड परसेंट सही बात है। तो अगर ये वीडियो आपके लिए useful रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा सभी मम्मी लोगों के साथ में। और इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी क्वेश्चन आ रहा है तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। इस वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, उसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में जो कि बहुत ज़्यादा useful हो। तब तक के लिए नमस्कार, thank you, thanks for watching.